सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel study with cousins को और बेल आइकन को दबाएँ ताकि जब भी हम नई वीडियोस अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with cousins में। तो आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे टेंस का पार्ट फर्स्ट। हम हमारा ये टेंस को पार्ट वाइज बनाने का केवल एक ही मोटिव है कि आप जो है इसको बिल्कुल आराम से समझ सके, बिल्कुल बोर ना हो और धीरे धीरे से समझ सकते हैं। हम कभी भी कोई भी सब्जेक्ट ले लो, कोई भी उसे एक साथ नहीं पढ़ सकते, हम बिल्कुल बोर होते हैं, इसलिए हमने इसे पार्ट वाइज बनाने का सोचा। तो इस पार्ट में हम कवर करेंगे प्रेजेंट इनडेफिनेट इनडेफिनेट का पूरा स्ट्रक्चर, पूरा प्रेजेंट इंडेफिनेट इसमें कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं टेंस की। तो टेंस होते क्या हैं? टेंस टेंस वो इंग्लिश ग्रामर के वो स्ट्रक्चर है जो हमें बताते हैं कि टाइम कितना हो गया। और भी कुछ बताते हैं क्या? जी हाँ बताते हैं। और बताते हैं हमें वर्क, वर्क कितना हो गया, वर्क पूरा हुआ है, आधा हुआ है, अभी चल रहा है, कितना हो गया, ये हमें बताते हैं। वो रूल्स जो इंग्लिश ग्रामर के जो हमें टाइम और वर्क के बारे में बताते हैं। तो इसके बेस पे हमने इसे, टाइम के बेस पे हमने इसे डिवाइड किया पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर। पास्ट वो जो बीत चुका, प्रेजेंट जो अभी चल रहा है और फ्यूचर जो अभी आने वाला है, ठीक है। और वर्क के बेस पे हमने इसे डिवाइड किया, वर्क के बेस पे इनडेफिनेट। इनडेफिनेट जो अभी पता नहीं है, इनडेफिनेट मतलब होता है क्या है? इनडेफिनेट सुना सुना सा लग रहा है? जी हाँ बिल्कुल सुना सुना सा लग रहा है। डेफिनेट, डेफिनेट एक वर्ड सुना हमने, डेफिनेट, डेफिनेटली करूँगा ये काम, निश्चित रूप से ये काम करूँगा। इनडेफिनेट उसका उल्टा, मतलब अनिश्चय, मतलब पता नहीं है कि काम हुआ है, कितना हुआ है, नहीं हुआ है, क्या हुआ है। फिर आता है हमारे कॉन्टीन्यूस, कॉन्टीन्यूस आता है हमारे जो भी चल रहा है, कॉन्टीन्यूस का मतलब है हमारे चलना। फिर आता है हमारे परफेक्ट, परफेक्ट होता है बिल्कुल परफेक्ट, यानी पूरा हो जाना, काम पूरा हो जाता है तो हो जाता है हमारे परफेक्ट। फिर आता है हमारे परफेक्ट कंटिन्यूस, ये फालतू का टेंस है पर हमारे इसमें टेंस में है तो हम इसे पढ़ेंगे। तो चलिए इसमें पास्ट में तो हमने इन्हें डिवाइड कर दिया चार भाग में, एक हो गया indefinite, past indefinite, past continuous, past perfect और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस। हम इसे प्रेजेंट में भी हम इन्हें इसी तरीके से डिवाइड करेंगे फोर फोर पार्ट्स में, हर पास्ट में भी, प्रेजेंट में भी और फ्यूचर में, तीनों में हम इन्हें फोर चार चार पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। Present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous. Future में भी ले लो, फ्यूचर में भी ऐसे होगा, future indefinite, future continuous, future perfect, future perfect continuous.
तो चलिए सबसे पहले पढ़ते हैं हम कॉन्सेप्ट ऑफ हेल्पिंग वर्ब। ये आपकी बहुत मतलब हेल्पिंग वर्ब आपको मदद करेगी कि कौन सा टेंस है आपको पता करने में कि पास्ट है, प्रेजेंट है या फ्यूचर है। जैसे मान लीजिए हम कहीं पे पिकनिक पे जाते हैं तो वहाँ पे बहुत सी स्कूलों के बच्चे होते हैं, तो हम अपनी स्कूल के बच्चों को कैसे पहचानते हैं? हम वहाँ पे अपनी जो स्कूल ड्रेस होती है जो अलग होती है उसकी वजह से हम उन्हें पहचान लेते हैं। इसी प्रकार टेंस में भी पास्ट में, प्रेजेंट में और फ्यूचर में अलग अलग जो टेंस होती है हेल्पिंग वर्ब, जिसकी वजह से हम इन्हें पहचान लेते हैं कि कौन सा टेंस है। पास्ट में ले लेते हैं हम did, was, वर और हैड। ये ये हेल्पिंग वर्ब जहाँ भी होगी तो हम समझ जाएँगे कि वो क्या है, पास्ट है। फिर ले लेते हैं प्रेजेंट। प्रेजेंट में हमारे do, does, is, am, are और हैज़, have. ये हेल्पिंग वर्ब कहीं पे भी कोई भी किसी भी सेंटेंस में अगर ये हेल्पिंग वर्ब आएगी तो कौन सा टेंस होगा, प्रेजेंट टेंस। फिर आते हैं हमारे फ्यूचर। फ्यूचर में हमें हमारे होता है मेनली होता है हमारे will shall और कभी कई कभी कभार will shall और हैव भी होता है, पर हम मेनली फोकस करेंगे will shall पे। तो चलिए इसे एग्जाम्पल की मदद से और अच्छे से समझते हैं। एग्जाम्पल हमने लिखा she does not understand English. मुझे नहीं पता ये कौन सा टेंस है क्या है, पर इसमें क्या दिख रहा है आपको, डज। डज दिख गया मतलब कौन सा टेंस है, प्रेजेंट टेंस। डज देखते ही तो हमने समझ लिया कि कौन सा टेंस है, प्रेजेंट टेंस। अब वर्क का कैसे समझे, वर्क कितना हो गया ये कैसे समझे, इसके लिए भी आते हैं हमारे यहाँ पे हमारा आपको दिख रहा होगा ये अंडरस्टैंड, ये काम कि, किसका हो रहा है, अंडरस्टैंडिंग का, समझने का काम हो रहा है। तो ये हो गई हमारी वर्ब, वर्ब हो गई, तो काम हो रहा है हमारे समझने का, ठीक है। अब हमारे जो है टेंस में तीन वर्ब आती है, मेनली तीन आती है, वैसे पांच आती है, पर हम मेनली तीन के बारे में पढ़ते हैं। जैसे गो ले लिया तो गो की तीन फॉर्म होती है, go first form, second form हो गई हमारे वेंट और थर्ड फॉर्म हो गई हमारे गोन, गोन। इसी तरह अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी तो होगा हमारे इंडेफिनेट, वर्ब की first form plus I N G होगा तो वो हो जाएगा हमारे कॉन्टिन्यूस, और अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस पर वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी तो वो हो जाएगा हमारे परफेक्ट। थर्ड फॉर्म का मतलब ही होता है कि काम पूरा हो जाना, परफेक्ट यानी पूरी तरीके से हो गया है। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। फिर आता है हमारे प्रेजेंट इनडेफिनेट। प्रेजेंट इनडेफिनेट की पहचान कैसे करें, तो प्रेजेंट इनडेफिनेट की पहचान वहाँ होगी, प्रेजेंट इनडेफिनेट में हमें बताएंगे आदतों के बारे में, शेड्यूल के बारे में और रूटीन के बारे में, ठीक है। हमें बताएंगे कि आदत आदतें आदतें पता चलेगी, शेड्यूल पता चलेगा, रूटीन पता चलेगा। और अगर हिंदी में आ जाए तो उसे कैसे पहचाने, हिंदी में हमारे आएगा आखिरी में आ जाएगा ता है, ती है, ते है, तो है, अगर ये आ जाए तो आपको समझ, आप समझ जाएँगे कि ये क्या है, प्रेजेंट इंडेफिनेट। अब इसे एग्जांपल की मदद से और अच्छे समझते हैं। ता है ये कैसे देखेंगे, मैं स्कूल जाता हूँ, मेरी मम्मी खाना पकाती है, तुम तुम वहाँ क्या करते हो। तो आ रहा है आखिरी में ता है, ते है, ती है, तो है, तो इससे हम पहचान जाएँगे कि ये क्या है, प्रेजेंट इंडेफिनेट। अब हम करते हैं हमारा अफर्मेटिव। तो अफर्मेटिव में क्या आता है, सबसे पहले आ जाएगा हमारे सब्जेक्ट, फिर आ जाएगा हमारे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एस और ई एस, और आ जाएगा हमारे ऑब्जेक्ट। एस और ई एस कब आएगा? एस और ई एस तब आएगा जब हमारे जो सब्जेक्ट हो वो क्या हो, थर्ड पर्सन हो, सिंगुलर हो, तब हमारे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ क्या आएगा, एस और ई एस। थर्ड पर्सन मतलब जो कहने वाला नहीं, सुनने वाला नहीं, अदर जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो जाएगा हमारे थर्ड पर्सन। अब इसे एग्जाम्पल की मदद से और अच्छे समझते हैं। एग्जाम्पल हमारे, मैं राइट बोर्ड पर लिखता हूँ। सबसे पहले क्या आएगा हमारे सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट क्या है हमारे आई, फिर आ जाएगा हमारे लिखना, लिखना की इंग्लिश क्या है राइट। इसके साथ एस और एस लगा दूँ? नहीं, एस और एस नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि क्या है थर्ड पर्सन नहीं है, इसलिए एस और एस नहीं लगेगा। फिर आएगा वाइट बोर्ड पर लिखता हूँ, I write on white board. अगला एग्जाम्पल है हमारे, तुम उसे जानते हो, तुम उसे जानते हो, तो तू सबसे पहले आ जाएगा हमारे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट है हमारे तुम, तुम की इंग्लिश हो जाती है हमारे यू. फिर आता है जानते हो, जानते हो हो जाएगा नो, फिर आ जाएगा हिम और हर। ये हिम और हर जो है उस पर मतलब अगर लड़का होगा तो हिम और लड़की होगी तो हर, तो इसका पूरा बन गया I know you know him और हर। अगला एग्जाम्पल हमारे कुणाल मेरे साथ रहता है, तो इसमें हमारे थर्ड पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं हम। थर्ड पर्सन कुणाल, न तो कुणाल सब्जेक्ट है न सुनने वाला है, बस थर्ड पर्सन है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो कुणाल हो गया हमारा थर्ड पर्सन। तो थर्ड पर्सन के साथ क्या लगता है हमारे एस और ई एस। तो कुणाल की इंग्लिश सबसे सबसे पहले आ गया सब्जेक्ट, सब्जेक्ट हो गया हमारे कुणाल, फिर आ गया रहने की इंग्लिश होती है लीव, लीव, और फिर एस और ई एस लगेगा क्योंकि ये थर्ड पर्सन तो लग गया हमारे लीव्स, मेरे साथ रहता है तो आ गया विथ मी, तो इसका बनेगा हमारे कुणाल लीव्स विथ मी। अब करते हैं हम नेगेटिव। नेगेटिव के स्ट्रक्चर बनाते हैं। नेगेटिव में पहले आएगा हमारे सब्जेक्ट, फिर आ जाएगा डू और डज, फिर आ जाएगा नोट। नोट क्यों आएगा? क्योंकि हमारे क्या है नेगेटिव है, सेंटेंस नेगेटिव हो तो आएगा हमारे नोट, फिर आएगा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और फिर ऑब्जेक्ट। Do किसके साथ आएगा, डज किसके साथ आएगा, डू उसके डू आएगा अगर हमारा अगर सब्जेक्ट जो है अगर प्लूरल हुआ तो आ गया हमारा, तो आएगा हमारे डू, और अगर सब्जेक्ट सिंगुलर हो जाए होएगा तो हमारे आएगा डज। पर आई के साथ हमेशा क्या आएगा, डू आएगा। ये याद रखना, आई के साथ हमेशा डू आएगा। अब आगे बढ़ते हैं, एग्जाम्पल की मदद से इन्हें और अच्छे से समझते हैं। एग्जाम्पल है, मैं झूठ नहीं बोलता हूँ।
तो सबसे पहले आ जाएगा सब्जेक्ट सब्जेक्ट होती है मैं मैं की इंग्लिश हो जाएगी I do आएगा या डज आएगा? डू आएगा। डू क्यों आएगा? क्योंकि आई के साथ हमेशा क्या लगता है? डू. फिर आएगा नॉट, क्योंकि क्या है ये नेगेटिव सेंटेंस है। फिर बोलने की इंग्लिश होती है बोलता हूँ की इंग्लिश हो जाएगी हमारी टेल ए लाई, झूठ नहीं बोलता हूँ, झूठ की इंग्लिश लाई और बोलने की इंग्लिश हो जाएगी टेल ए लाई। तो इसका पूरा बन गया I do not tell a lie. फिर आता है हमारे तुम दवाई नहीं लेते हो, तुम दवाई नहीं लेते हो। तो सबसे पहले आ जाएगा हमारे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट हमारे यू, तुम, तुम की इंग्लिश हो गई यू। फिर डू या डज, do, do क्यों? क्योंकि यू क्या है हमारे, यू है हमारे प्लूरल, तो आ गया हमारे डू. फिर आएगा हमारे नॉट, फिर आएगा टेक अ मेडिसिन, लेने, दवाई नहीं लेते हो तो दवाई नहीं लेने की इंग्लिश हो जाएगी टेक मेडिसिन। तो फिर इसका पूरा बन गया you do not take medicine. फिर आता है हमारे वह कोशिश नहीं करता है, वह कोशिश नहीं करती है, सॉरी करती है, लड़की है तो क्या आ जाएगा हमारे सब्जेक्ट क्या आ जाएगा शी। फिर आ जाएगा डू या डज, डज, डज क्यों आएगा? क्योंकि क्या सब्जेक्ट क्या है हमारे सिंगुलर, तो आ गया हमारे डज। फिर आ जाएगा हमारे नॉट, और कोशिश करने के लिए होती है हमारे ट्राई, तो इसका बन गया हमारे she does not try. अब हम चलते हैं हमारे इंटरोगेटिव में। इंटरोगेटिव की हमेशा कहीं पे भी लिख लीजिए, अगर आपके पास कुछ है पेन कॉपी ले लीजिए और लिख लीजिए कि इंटरोगेटिव सेंटेंस की स्टार्टिंग जो है हेल्पिंग वर्ब से ही होगी। कभी भी ध्यान रखिए अगर कोई भी इंटरोगेटिव सेंटेंस हो तो उसकी स्टार्टिंग हमेशा हमेशा हेल्पिंग वर्ब से होगी, ठीक है। तो अभी अब हमने आपको बताया कि उसकी स्टार्टिंग किससे होगी, हेल्पिंग वर्ब से। तो हेल्पिंग वर्ब क्या है हमारे यहाँ पे, डू और डज, ठीक है। तो सबसे पहले आ गई हमारे डू और डज, फिर आ जाएगा हमारे सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट। तो एग्जाम्पल की मदद से इससे और अच्छे समझते हैं। एग्जाम्पल क्या है हमारे, एग्जाम्पल ले लिया हमने, क्या तुम खेलते हो, इसके आखिरी में हमेशा क्वेश्चन मार्क आएगा, क्योंकि इसमें हम क्या पूछ रहे हैं, क्वेश्चन पूछ रहे हैं। क्वेश्चन पूछते वक्त हमेशा क्या आता है, क्वेश्चन मार्क आता है, ये ध्यान रखना। तो आएगा हमारे क्वेश्चन मार्क आ गया, क्या तुम खेलते हो, क्वेश्चन मार्क आ गया। तो सबसे पहले क्या आएगा, हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी, डू और डज। Do आएगा, डज आएगा, do, do क्यों आएगा, क्योंकि हमारे जो सब्जेक्ट है वो क्या है, प्लूरल है, यू, यू हमारा प्लूरल, तो आ गया हमारे डू. फिर क्या तुम की इंग्लिश आ गई हमारे यू, और खेलने की इंग्लिश होती है हमारे प्ले, तो इसका बन गया हमारे do you play. फिर आता है हमारे अगला एग्जाम्पल हमारे, क्या तुम वहाँ रहते हो, तो सबसे पहले आएगा हमारे डू या डज, do, do आएगा, डज आएगा, डू आएगा। डू क्यों आएगा, क्योंकि हमारे जो सब्जेक्ट है तुम, वो हमारा क्या है प्लूरल, तो हमारे साथ हमारे आ गया है यहाँ पे डू. फिर आ जाएगा हमारे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट हमारे यू, फिर रहने की इंग्लिश होती है लीव, और वहाँ की इंग्लिश हो गई देयर, तो इसका पूरा बन गया do you live there. फिर आता है हमारे वह क्या, क्या वह तुम्हें पढ़ाता है, और आखिरी में क्वेश्चन मार्क लगाना मत भूलना हर सेंटेंस में। अगर वो इंटरोगेटिव है, इंटरोगेटिव डबल इंटरोगेटिव है, तो वो आगे हम पढ़ेंगे डबल इंटरोगेटिव, तो उसमें क्वेश्चन मार्क लगेगा, सेंटेंस के आखिरी में क्वेश्चन मार्क लगेगा, ये हमेशा ध्यान रखना। तो अब तो चलिए यहाँ पे कुछ मजा करते हैं। यहाँ पे देखो कौन सा टेंस है, आखिरी में क्या रहता है, रहते हो, ते हो, ता है, खेलते हो, ते हो, तो ता है, ते हो, ते हो आ रहा है, तो ये क्या है, प्रेजेंट इंडेफिनेट है। तो एग्जाम्पल क्या है हमारे, क्या है हमारा, क्या तुम उसे जानते हो। तो सबसे पहले आएगा हमारे डू और डज। तो क्या आएगा, डू या डज में क्या आएगा, डज। डज क्यों आएगा, क्योंकि हमारे जो वह सब्जेक्ट है ये हमारे सिंगुलर, तो सबसे पहले आ गया हमारा डज, फिर सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट आ गया हमारा ही, फिर पढ़ाने की इंग्लिश टीच, और तुम्हें की इंग्लिश हो गई यू. तो ये यहाँ आ जाएगा हमारा पूरा हो गया है हमारा डज ही टीच you. तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे पढ़ेंगे, अब हम पढ़ेंगे डबल इंटेरोगेटिव। तो सबसे पहले इसकी स्ट्रक्चर फॉर्म कर ले। इस, इसकी स्ट्रक्चर देखो कितना बड़ा हो गया, ये कुछ ही नहीं है इसमें स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर बस जो इंटरोगेटिव में जो है, इंटरोगेटिव में do does, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट। इसी की तरह स्ट्रक्चर, बस इसमें इस स्ट्रक्चर में पहले क्या आ जाएगा, डब्ल्यू एच वर्ड्स। एक चीज़ एक चीज़ आपने गौर की होगी कि इंटरोगेटिव डबल इंटरोगेटिव में डिफरेंस क्या है। इंटरोगेटिव डबल इंटरोगेटिव में इतना सा डिफरेंस है कि जो डबल इंटरोगेटिव में शुरू शुरुआत में डब्ल्यू एच वर्ड्स आएंगे और, और जो है इंटरोगेटिव में जो भी हम कुछ भी सवाल पूछते हैं इसका हम जवाब हाँ या ना में दे सकते हैं, पर जो डबल इंटरोगेटिव है इसमें हम किसी भी सवाल का जवाब, किसी भी क्वेश्चन का आंसर जो हम हाँ या ना में नहीं दे सकते। जैसे तुम क्यों रोती हो, क्या हम बोल सकते हैं हाँ? अब अगर आपसे पूछा जाए तुम्हारा नाम क्या है, तो आप क्या बोल सकते हो हाँ है, नहीं है, नहीं बोल सकते। आपको हमारा, आपको अपना पूरा नाम बताना होगा। तो इसमें बस इतना सा डिफरेंस है। तो चलिए इसकी स्ट्रक्चर देखते हैं। इसकी स्ट्रक्चर सबसे पहले आ जाएगा हमारे डब्ल्यू एच वर्ड्स, फिर आ गया हमारे डू और डज, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर आ गया हमारे ऑब्जेक्ट। इसके एग्जाम्पल की मदद से इसे और अच्छे से समझते हैं। एग्जाम्पल हमारा, तुम क्यों रोती हो, तुम क्यों रोती हो। तो सबसे पहले आएगा हमारे W H words. W H words वो होते हैं जिसकी शुरुआत डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू होती है। जैसे तो इसमें डब्ल्यू एच वर्ड क्या आएगा, वाई। वाई क्यों आएगा, क्योंकि इसमें क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं, क्यों, क्योंकि इंग्लिश होती है हमारे वाई। फिर डू या डज आएगा, डू आएगा, डज आएगा, do. Do क्यों आएगा, क्योंकि हमारे जो सब्जेक्ट तुम है ये क्या है, प्लूरल, तो इसलिए आ गया हमारे डू. फिर आ गया सब्जेक्ट, सब्जेक्ट हो गया हमारे यू, और रोने की इंग्लिश हो जाएगी हमारे क्राई। तो इसका पूरा बन गया वाई do you cry, और आखिरी में क्या आ गया, क्वेश्चन मार्क। ठीक है, अगला अगला है हमारे वह क्या कहता है, वह क्या कहता है। तो सबसे पहले आएगा हमारे W H word. W H word क्या बनेगा, वोट की इंग्लिश क्या, क्या की इंग्लिश क्या होती है, वोट। ठीक है, फिर आएगा हमारे डू और डज, डज आएगा या डू आएगा, डज आएगा। डज क्यों आएगा, क्योंकि हमारे जो सब्जेक्ट वह है ये सिंगुलर है, इसलिए आ गया हमारे डज। फिर आ गया हमारे सब्जेक्ट ही, फिर आ गया हमारे कहना, कहने की इंग्लिश होती है से, तो इसका पूरा बन गया what does he से। और अगला एग्जाम्पल है हमारे हम कहाँ जाते हैं, हम कहाँ जाते हैं। तो सबसे पहले आएगा हमारे W H word. W H words में क्या आएगा, कहाँ की इंग्लिश होती है हमारे वेयर, फिर आ जाएगा हमारे डू और डज। Do आएगा या डज आएगा, डू आएगा। डू क्या आएगा, क्योंकि जो सब्जेक्ट हम है इस ये क्या है प्लूरल है, इसलिए आ गया हमारे डू. फिर आएगा हमारे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है वी, वी यानी हम। फिर जाने की इंग्लिश होती है गो, तो इसका पूरा बन गया वेयर do we go. तो ये हमने कवर कर लिया, प्रेजेंट इंडेफिनेट पूरा पढ़ लिया हमने। तो कैसा लगा आपको हमारा वीडियो? अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो और अगर आपको आगे के पार्ट्स चाहिए तो हमें कमेंट कीजिए। अगर आप कमेंट करेंगे तो ही हम आगे के पार्ट्स बनाएंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.